नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हो आप सब। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बात करेंगे हम baigankikheti के बारे में। किसान भाइयों, अगर आपने भी baigankikheti लगाई हुई है और उसमें एक समस्या इस समय देखने को आ रही है और काफ़ी वाइड लेवल लेवल पे ये समस्या देखने को मिल रही है, जो बैंगन का पौधा है वो बीच में से, यानी जो तना है उसका, वो बीच में से टूट रहा है और टूट करके पूरा ही पौधा गल सा रहा है और ऊपर का भाग टूट करके नीचे गिरने के बाद पूरा ही पौधा जो है सूख जा रहा है। तो ये किस समस्या के कारण होता है? पहली समस्या ये हो गई। दूसरी क्या है, जो पौधा है, पौधों के जो पत्ते हैं उस पर बहुत सारे स्पॉट बन रहे हैं या पत्तियाँ झुलस सी रही हैं, पौधा बेजान है, कोई वृद्धि नहीं कर रहा है। अगर ये सारी समस्याएँ आपके baigankikheti में आ रही हैं तो किसान भाइयों इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम समस्याओं की तो बात करेंगे, साथ में ये बताएँगे कि हम कौन सा स्प्रे करें जिससे कि हमारी ये समस्या दूर हो जाए। तो किसान भाइयों वीडियो पूरा देखें और वीडियो स्टार्ट करने से पहले किसान भाइयों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो किसान भाइयों वीडियो स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, baigankikheti में हमने समस्या तो बता दी, यानी जो पौधा है, पौधे का तना बीच में से गल रहा है बिल्कुल, जिसको हम तने का गलन कहते हैं, या फिर पौधे की जो पत्तियाँ हैं वो झुलसा रोग हो जाता है। तो अगर ये सारी समस्याएँ आपके बैंगन के खेत में हैं तो ये कई कारणों से होती है। अब बात करते हैं कौन-कौन से कारण हो सकते हैं जिससे कि हमारे baigankikheti में ये समस्या देखने को मिल रही है। तो किसान भाइयों, सबसे पहली समस्या है फंजिस, फंगस की, यानी कवक की। अगर हमारे खेत में कवक लगा, लग गया है तो इसके वजह से भी हमारी ये सारी समस्याएँ देखने को मिल सकती हैं। इसके अलावा दूसरा होता है जो कि बैक्टीरिया है। अगर उसमें बैक्टीरियल डिसीज़ आ गई है तब भी हमारे पौधों में ग्रोथ भी नहीं हो पाएगी और पत्तों पर झुलसा या स्पॉट से रोग बन जाएँगे किसान भाइयों। इसके अलावा बात करते हैं हम, एक कारण और हो सकता है, क्योंकि इस समय सर्दी का मौसम है और जब पाला पड़ता है, पाला की जो बूंदें पड़ती हैं पत्तियों पर, तो उसको क्या है, स्पॉट्स बना देती हैं और पत्तों को झुलसा देती हैं। तो ये भी कारण एक हो सकता है। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हमें क्या करना है, अपनी समस्या को अच्छे से पहचानना है, उसके बाद ही हमें अपने स्प्रे करना है। तो हमने तीन कारण बता दें। पहला कारण कवक के कारण, दूसरा बैक्टीरियल इन्फेक्शन और तीसरा पाला भी हो सकता है। या फिर कई बार ये भी देखने को आता है कि जो हमारे तने होते हैं बैंगन के पौधे के, उसमें कि कीड़ा निकलता है, एक छोटा कीड़ा। तो अपने की उसको जो पौधा ख़राब हो गया है यानी डिस्ट्रॉय हो गया है, उसको उखाड़ करके उसको देखें कि एक तने में समस्या है या फिर जड़ में। तो ये जो हम समस्या बता रहे हैं ये तने की समस्या है। जो तना है बीच में सुड़ी तो नहीं है, क्योंकि अगर वो सुड़ी काट देती है तब भी ये दिक्कत हो सकती है। किसान भाइयों, समस्या को आइडेंटिफाई करने के बाद हमें इसमें छिड़काव करना है। तो ये जो हम इस समय दिखा रहे हैं, स्प्रे करना बता रहे हैं, ये जो है एक फंगस के कारण है, कवक के कारण है। फिर भी हम इसमें तीन स्प्रे का मिक्सचर मिला करके स्प्रे करेंगे। तो वो कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं किसान भाइयों, कौन-कौन से? तो सबसे पहला है हमारा कॉपरस। कॉपरस के नाम से आता है, जिसमें कि क्या होता है, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% डब्ल्यू पी में होता है, जो कि एक कॉन्टैक्ट फंजीसाइड है। इसको ले लें 400 से 500 ग्राम, ये एक एकड़ के लिए काफ़ी होगा। और साथ में दूसरा होता है थायोफिनेट 70%, 300 से 400 ग्राम इसको ले लें। और एक ले लेंगे हम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन, ये भी जो होता है, ये जो है एंटीबैक्टीरियल होता है। इन तीनों को हम अच्छे से मिक्सर को, मिश्रण को मिला लें और ये तीनों ही क्या है, एक एकड़ के लिए काफ़ी हैं। इनको मिला करके अगर अपने खेतों में हम छिड़काव करते हैं किसान भाइयों, तो जो ब्रिंजल क्रॉप में जितनी भी मैंने समस्याएं बताई हूँ, चाहे वो बैक्टीरिया की वजह से हो या फिर कवक के कारण हो, वो सबको दूर कर देगा और इसका रिजल्ट आठ से सात से आठ दिन में आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने खेतों में इसका प्रयोग कर से करके जो baigankikheti बर्बाद होने से रोक सकते हो। किसान भाइयों, अच्छे से इसका छिड़काव ज़रूर करें और इसका कैसा रिजल्ट रहा वीडियो में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो इस वीडियो में किसान भाइयों आज इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको कमेंट करके बताना और इसी तरीके की वीडियो मैं बनाता रहता हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।